उत्रा खंड को देव भूमी कहा जाता है जहां कर्ण कर्ण में देवताओं का वास है यहां सभी देवी देवताओं के अलावा अपने इश्ट देव की पूजा भी की जाती है इश्ट देव की पूजा करने के लिए गाओं के अलावा उसी गाओं के लोग जो शहरों में बस चुके हैं वो भी उस पूजा में शामिल होते हैं हमें भी एक ऐसी पूजा में शामिल होने का अफसर मिला चुला लेक कनरा में यहाँ पूजा 22 दिन की होती है इसलिए इसे बैसी कहा जाता है 21 दिन पहले पहाड़ी लोग की छोड़ा गया जाता है जुचाड़ला देवा खुला अभी पूला तेवो भजे बाचाड़ला देवा जाई गपूला हो शीबाजी चाड़ला देवा जाई गपूला हो भी जी पूलाा प्लाजा में जाता बी जे गपूला है ए और नहीं बादेक ए पहर में ए अला एक़रेगा पार टोपिर सिह था रखोगरी यह जाद़ गार एकशेशां पूजयोग से लखनाव में स्वैक। फिर देवताओं का आवाहन किया जाता है कि मैं व जाती में पggला गयो भर कर दि की भुचर का लिए जोन्योर्दोट अरूनली में पा सैं लड़े जयो है करते हैं के लुट, है अोुम हुआदी यह पूजा राज से लेकर सुभें तक चलती है सबको आशिरवाद देने के बाद भंडारा होता है भंडारे के बाद 22 दिन की पूजा समाप्त हो जाती है काउवालों में ऐसी आस्था और विश्वास अपने आप में ही अद्बुत है विश्वास आशिए के बाद भंडारा होता है कि देख से कि तेले रजू लासोई क्याना इजू नागे की मेले